जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपने YouTube channel best study point में। दोस्तों आज हम लोग ssc gd को ध्यान में रखते हुए जीके जीएस के इम्पोर्टेंट प्रश्न पढ़ेंगे, ठीक है। और शुरू करने के पहले आपसे मेरा रिक्वेस्ट है, आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और चैनल सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। तो चलिए देर ना करते हुए हम शुरू करते हैं। आपका पहला प्रश्न है, बल्ब का फिलामेंट किस धातु का बना होता है? तो बल्ब का फिलामेंट है सो टंगस्टन का बना होता है, ठीक है। नेक्स्ट, अब कुछ रिलेटेड POINT देख लेते हैं दोस्तों। नेक्स्ट POINT है आपका, बल्ब में कौन सा गैस भरा हुआ रहता है? तो बल्ब में जो है सो आर्गन गैस भरा हुआ रहता है। नेक्स्ट POINT है आपका, स्ट्रीट लाइट में कौन सा तत्व के कारण पीला होता है? जो सड़क के किनारे दोस्तों स्ट्रीट लाइट लगा हुआ रहता है उसमें देखिएगा पीला रोशनी रहता है, तो वो सोडियम के कारण पीला दिखाई देता है। नेक्स्ट POINT है आपका, गाड़ी के इंडिकेटर में पीले जलने का कारण है, तो ये भी सोडियम है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों और अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है आपका, थांगता मार्शल आर्ट किस राज्य से संबंधित है? तो थांगता जो है सो मणिपुर से संबंधित है, ठीक है। दोस्तों मैं आप लोगों को जो भी प्रश्न बता रहा हूँ वो जीडी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए प्लीज़ आप लोग वीडियो को पूरा वॉच करें, ठीक है। चलिए नेक्स्ट POINT है आपका, गतका मार्शल आर्ट संबंधित है, तो ये पंजाब से संबंधित है। नेक्स्ट POINT है आपका, कलारी पट्टू मार्शल आर्ट संबंधित है, तो ये केरल राज्य से संबंधित है। कहाँ से कलारी पट्टू, ठीक है, और कहाँ से केरल, यानी कलारी पट्टू मार्शल आर्ट कहाँ संबंधित है? तो केरल से संबंधित है। नेक्स्ट POINT है आपका, मलखम मार्शल आर्ट संबंधित है, तो ये जो है सो मध्य प्रदेश से संबंधित है, ठीक है। माँ से मल मलखम और माँ से मध्य प्रदेश। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों और तीसरे प्रश्न को देखते हैं हम। तीसरा प्रश्न है आपका, मौलिक कर्तव्य का वर्णन किस अनुच्छेद में होगा? तो मौलिक कर्तव्य का वर्णन जो है सो अनुच्छेद इक्यावन के काम में है, ठीक है। अब कुछ रिलेटेड POINT देख लेते हैं दोस्तों। मौलिक कर्तव्य कहाँ से लिया गया? तो मौलिक कर्तव्य जो है सो रूस से लिया गया है, ठीक है। नेक्स्ट POINT है आपका, मौलिक अधिकार। मौलिक अधिकार का वर्णन किस अनुच्छेद में है? तो मौलिक अधिकार का वर्णन जो है अनुच्छेद बारह से पैंतीस में है, ठीक है। नेक्स्ट POINT है आपका कि मौलिक अधिकार कहाँ से लिया गया? तो मौलिक अधिकार जो है सो अमेरिका से लिया गया। अब देखिए इसमें रिलेटेड देखिए, मौलिक अधिकार, आ से अधिकार और आ से अमेरिका, यानी मौलिक अधिकार जो है सो अमेरिका से लिया गया और मौलिक कर्तव्य रूस से लिया गया। ठीक है, चलिए इस तरह से आप याद रख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं दोस्तों और चौथे प्रश्न को देखते हैं। चौथा प्रश्न है आपका, वाकाटक वंश की स्थापना किसने किया था? तो वाकाटक वंश की स्थापना विंध्य शक्ति ने किया था। दोस्तों वंश की स्थापना से भी एक प्रश्न जीडी में आ रहा है। ठीक है, अब रिलेटेड POINT देख लेते हैं दोस्तों। रिलेटेड POINT है, सेन वंश के संस्थापक थे, तो सेन वंश के संस्थापक थे सामंत सेन। ठीक है, नेक्स्ट POINT आपका, गहड़वाल वंश की स्थापना की थी, तो गहड़वाल वंश की स्थापना की थी चंद्रदेव ने। नेक्स्ट POINT है आपका, चौहान वंश की स्थापना की थी, तो वासुदेव ने की थी। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों और देखते हैं पांचवा प्रश्न। पांचवा प्रश्न क्या है? पांचवा प्रश्न है आपका, एक सौ इक्यावन संविधान संशोधन संबंधित है, तो ये माल एवं सेवा कर यानी GST, goods and service tax से संबंधित है। नेक्स्ट POINT है आपका, एक सौ दुआ संविधान संशोधन संबंधित है, तो राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग से संबंधित है। ठीक है, नेक्स्ट POINT है आपका, एक सौ तीसरा संविधान संशोधन संबंधित है, तो सामान्य वर्ग को के गरीबों को दस परसेंट आरक्षण, ठीक है, से एक सौ तीसरा संविधान संशोधन संबंधित, जिसमें ई डब्ल्यू एस बना करके दस परसेंट जो है अनारक्षित वर्ग को दिया जा रहा है, आरक्षण दिया जा रहा है, वही चीज़ है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और छठे प्रश्न को हम लोग देखते हैं। छठा प्रश्न क्या है आपका? छठा प्रश्न है कि महात्मा बुद्ध को कहाँ महापरिनिर्वाण प्राप्त हुआ है? तो आप लोग को सभी को मालूम होना चाहिए कि ये कुशीनगर में हुआ है, आप लोग सभी को जानते भी होंगे। चलिए अब रिलेटेड POINT देख लेते हैं दोस्तों। ठीक है, नेक्स्ट POINT आपका, बुद्ध के गृह त्याग की घटना कहलाती है, तो ये जो है महाभिनिष्क्रमण कहलाता है। ठीक है, नेक्स्ट POINT है आपका, बुद्ध के प्रथम उपदेश को कहा जाता है, तो बुद्ध के प्रथम उपदेश को धर्मचक्र प्रवर्तन कहा जाता है। ठीक है, आप लोग पूरा वीडियो वॉच कीजिए दोस्तों। ठीक है, और वीडियो को जरूर लाइक करें और चैनल सब्सक्राइब कर लें। चलिए नेक्स्ट POINT आपका, त्रिपिटक धर्मग्रंथ संबंधित है, तो ये बौद्ध धर्म से संबंधित है। ठीक है, नेक्स्ट POINT है आपका, बुद्ध ने सर्वाधिक उपदेश कहाँ दिए थे? तो बुद्ध ने सर्वाधिक उपदेश सारनाथ में दिए थे। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों और अगले प्रश्न को देखते हैं।
अगला प्रश्न है आपका, सुभाष चंद्र बोस स्टेडियम कहाँ स्थित है? तो सुभाष चंद्र बोस स्टेडियम जो है सो असम में स्थित है। अब रिलेटेड POINT देख लेते हैं दोस्तों। एक स्टेडियम भी आ रहा है दोस्तों, स्टेडियम पूछा जा रहा है, इसलिए आप लोग अच्छे से पढ़िए, रिजल्ट पक्का है कि आपका होगा ही। वानखेड़े स्टेडियम स्थित है, तो ये जो है सो मुंबई में स्थित है। नेक्स्ट POINT है आपका, सवाई, सवाई मानसिंह स्टेडियम स्थित है, तो ये जो है सो जयपुर में स्थित है। नेक्स्ट POINT आपका, इंदिरा गांधी स्टेडियम स्थित है, तो ये विजयवाड़ा यानी आंध्र प्रदेश में स्थित है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आप लोग दोस्तों वीडियो को जरूर लाइक करें और चैनल सब्सक्राइब कर लें। ठीक है, चलिए आठवां प्रश्न है आपका, अशोक के कलिंग अभिलेख का वर्णन किस शिलालेख में है? तो ये जो है सो तेरहवें शिलालेख है। अशोक के कुल कितने शिलालेख हैं? तो मुख्य जो है सो चौदह शिलालेख है। ठीक है, और तेरहवें शिलालेख में अशोक के कलिंग विजय का वर्णन है। अब रिलेटेड POINT देख लेते हैं दोस्तों। पहला POINT है, अशोक के शिलालेख को पढ़ा था, तो सबसे पहले अशोक के शिलालेख को जेम्स प्रिंसेप ने पढ़ा था। नेक्स्ट POINT है आपका, अशोक ने बौद्ध धर्म की दीक्षा किससे लिए थे? तो ये उपगुप्त से लिए थे। नेक्स्ट POINT है आपका, कलिंग की राजधानी कहाँ थी? तो कलिंग की राजधानी तोसली थी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों और नौवें प्रश्न को देखते हैं। नौवां प्रश्न है आपका, सोडियम बाइकार्बोनेट का सूत्र क्या है? इसका सूत्र है N A H C O three. ठीक है, इसको याद कर लीजिएगा, अच्छा से याद कर लीजिएगा, ये हमेशा आ रहा है दोस्तों। ठीक है, नेक्स्ट POINT आपका, सोडियम क्लोराइड का सूत्र है, तो सोडियम क्लोराइड का सूत्र है N A, N A C L. ठीक है, चलिए नेक्स्ट POINT है आपका, सोडियम क्लोराइड का व्यापारिक नाम है, इसका साधारण नमक है जो हम लोग खाते हैं नमक। ठीक है, नेक्स्ट POINT है आपका, शुष्क बर्फ का रासायनिक नाम है, तो इसका ठोस कार्बन डाइऑक्साइड कहा जाता है। ठीक है, एक मिनट दोस्तों, इसका ठोस कार्बन डाइऑक्साइड कहा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है आपका, नाथपा झाकरी परियोजना किस राज्य में स्थित है? तो ये जो है सो हिमाचल राज्य में, हिमाचल प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट POINT है आपका, लोकटक शक्ति परियोजना स्थित है, तो लोकटक जहां भी आ जाए, ठीक है, तो वो समझ जाइए मणिपुर में है।
नेक्स्ट पॉइंट आपका सलाल परियोजना स्थित है, ये जम्मू कश्मीर में स्थित है। नेक्स्ट पॉइंट आपका कोयना परियोजना स्थित है, ये महाराष्ट्र में है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों और ग्यारह ग्यारहवें प्रश्न को देखते हैं। ग्यारहवां प्रश्न देखते हैं। ग्यारहवां प्रश्न है आपका, तवांग उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? तो ये असम राज्य में मनाया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट आपका, धानु यात्रा उत्सव मनाया जाता है, ये उड़ीसा में मनाया जाता है। उत्सव से भी एक प्रश्न आ रहा है दोस्तों ssc gd में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट है आपका, फूलदेई उत्सव मनाया जाता है, तो ये उत्तराखंड में है। नेक्स्ट पॉइंट है आपका, पक्के पागा उत्सव मनाया जाता है, तो ये अरुणाचल में प्रदेश में मनाया जाता है, ठीक है। चलिए बारहवें प्रश्न को देखते हैं अब हम लोग। बारहवां प्रश्न है आपका, हाथी गुफा अभिलेख संबंधित है, ये जो है सो कलिंग राजा खारवेल से संबंधित है। नेक्स्ट पॉइंट है आपका, जूनागढ़ अभिलेख संबंधित है, तो रुद्रदामन से संबंधित है। नेक्स्ट पॉइंट है आपका, नासिक अभिलेख संबंधित है, तो गौतमी बलश्री से संबंधित है। नेक्स्ट पॉइंट आपका, प्रयाग स्तंभ लेख संबंधित है, तो समुद्रगुप्त से संबंधित है। चलिए दोस्तों, अगर आप लोग को वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.